हम देख रहे हैं 7th chapter हमारा 7th part 5th standard हम देख रहे हैं हमारा ideal हिंदी पाथी पुस्तक के रिचित्र के देख कर को देख कर प्रश्नों के उतर लिखे माता रसोई में क्या कर रही है माता रसोई में रसोई बना रही है दादी मा क्या कर रही है, दादी मा पुस्तक पड़ रही है, लड़का क्या कर रहा है, लड़का खाना खा रहा है हमने टेक्स्बुक में भली भाती इसका उच्चारन किया है, अब आपको देख की लिखना है, कोई स्पेलिंग मिस्टेक नहीं कीजिगा, नहीं तो हम माग्स चाहतर भी आपको नहीं देख पाएंगे, रसोई आराम से आपको लिखना है, कोई जल्दबाजी नहीं, रसोई, स और यह, यह की मातरा, घर में थाली, गलास, कटोरी, कप, कैतली, कुकर, डिबा, जहार, आदी, भरतन है, तो मैं फटा-फट पढ़ूंगी, टोक्री में कौन-कौन से सब्जिया और कौन से फल है, तो टोक्री में आलू, फुल गोबी, लोकी, टमाटर और सब्जिया, और केला, सरे, सेब, अंतरसंत्रा, आदी, फल है, तो हम ऐसे भी पढ़ सकते हैं, बट आपको अराम से पढ़ना है, खिडकी के बाहर क्या लिखाई दे रहा है, तो दिखाई क्या दे रहा हैं आपको, खिडकी के बाहर अच्छा, नील, आकाश, आसमान और बादल दिखाई दे रहे हैं तो आप लिख सकते हैं जैसे आकाश लिखने में प्रॉब्लम है तो आस्मान भी आप लिख सकते हैं आपको लिखना आना चाहिए आपको शब्द मिलने चाहिए दादी अम्मा क्या पड़ रही है तो दादी अम्मा तो बच्छों हम कहा थे अल्मारी में डिबे में क्या क्या है अल्मारी के डिबे में मिर्च मसाले दाल तेल यदी है ठीक है तो हमको हमने डिस्कस किया था ओरली अब हम रिटिन में लिखेंगे माता कहां बैठी है है माता चुले के पास बैठी है next है डैश खाना खा रहा है कौन खाना खा रहा है देखेंगे हम ए लड़का टोकरी में क्या रखा है टोकरी में भी और सी मतलब फल और सब्जी next है रसोई में खाना कौन बना रहा है तो मा खाना बना रही है क्या पसंद है क्या नहीं चित्र देखकर सही बॉक्स में डैश कीजिए तो आपको जो पसंद है वो आपने जो टेक्स्बुक में डिसकस किया वो आपको लिखना है बच्चो केवल वो ही आपको लिखना है जो पसंद है वो भी लिखना है जो ना पसंद है वो भी लिखना है टिक करना है अच्छा न लगे तो भी भी आपको खाने की जरुरत है जैसे करेला है ये सब है बच्चो क्योंकि ये आपको काफी पोशन देगा तो आपको यहां लिखना है मेरे क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है चित्र देखके आपको wrong और right कीजिए तो यह पेज हमारा यहां पे almost done है बच्चों यहां पे आपको एक वचन बहु वचन हम करेंगे लड़का स्कूल जा रहा है लड़के स्कूल जा रहे है तो एक वचन पुस्तक पुस्तक खुली है पुस्तके खुली है कमरा खाली है कमरे खाली है तो 36 पेज हमारा फिनिश हुआ 37 भी 38 पे हमने लिखा है बच्चों यह पेज हम देखेंगे क्या यहां दिया है मेरे घर मेरे घर पे एक पंखा है मेरे घर में कई पंखे है घोडा भाग रहा है घोडे भाग रहे है यह सुरेंद्र का बेटा है यह सुरेंद्र के बेटे है दीवार पर राजा की तस्वीर है तो मैं वक्त लेकि इसले पढ़ रही हूँ क्योंके काना मात्रा भी मैं देख रही हूँ उसी तरह आपको बच्चों काना मात्रा देखते हुए लिखना है सिर्फ पढ़ने के लिए हमें नहीं पढ़ना है पेड पर देखे आपने देखा नीचे डॉट है डर के और उपर पे पे की जो निशानी है वो ली है जो मात्रा है वो डाली है पर चिडिया बैठी है पेरो पे चिडिया बैठी है अगर आपने एक बार ध्यान से दो बार ध्यान से तीम बार पढ़े पढ़ाई की और देखा कैसे शब्द किस तरह से लिखे है तो चौथी बार आपको पढ़ने के ज़रुत नहीं होगी एक्जाम तक तो आपको सब कुछ बली भाती आजाएगा ऐसा मेरा अनुमान है यहाँ पैंसिल है यहाँ पैंसिल ले है तो आपको यहाँ पे इंग्लिश के शब्द लिखने हैं गौावा कस्टड आपल पिजिन पीज, पंकिन, शुगर, पोमोगैनिट पीज, यम, येलो बेरी, उरद, सुरगम, राउंड ग्रो, मेरी मा, कре विशे हम लिखेंगे, थोड़ा बोलेंगे, इनके उपर जितना बोले, उतना कम है, मा सबसे अनमूल होती है, मात का पूरा दिन, हमारी जरूरतों को पूरा करने में निकल जाती है, मेरी मा वो उठकर हमारे लिए नाश्टा बनाती है, और फिर हमें स्कूल वापस घर पहुचे तब तक वो घर के सभी काम निप्टा कर हमारे लिए खाना तेयार रखती है वो हमारे होमवर्ग करवाती है और अगर हम बिमार पढ़ जाए तो राद भर जखती है जब मैं घबरा जाता हूं तो मेरी मा मुझे प्रत्साहित करती है वो सभी कभी मुझे हारने नहीं देती तो इसके साथ हमारा 38 पेज खतम होता है बच्चो मिलते है एथ लेसिन में आठवे पार्ट में भरत का मिला तो मुझे दीजे इजाज़त और अपना हैपी लर्निंग अच्छे से पढ़िए मिलते हैं नेक्स सेशन में नेक्स लेसन में आठवे पात में बाई बाई